नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेज मोतीलाल नेहरू कॉलेज की ओर से नॉन टीचिंग स्टाफ की जो वैकेंसीज आई हैं और लाइब्रेरी में जो वैकेंसीज आई हैं उनके बारे में हम देखेंगे कि कौन-कौन सी पोस्टें आई हैं, नंबर ऑफ पोस्ट क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, लास्ट डेट क्या है, फीस क्या है, ये सारी डिटेल्स हम डिटेल में देखेंगे। तो देखिए, कॉलेज की ओर से ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन मांगे गए हैं जो लोग एलिजिबल हैं इन पोस्टों के लिए। तो देखिए कौन-कौन सी पोस्ट है। सीनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट की एक पोस्ट है और सीनियर असिस्टेंट की दो पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की लाइब्रेरी की वैकेंसी है, यहाँ पर एक पोस्ट है सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की और वो पोस्ट है वो जनरल कैटेगरी के लिए है। मैक्सिमम एज जो है वो 35 ईयर है और इसका जो पे लेवल है वो पाँचवा लेवल है, फिफ्थ लेवल पे। इसी तरह से अगर असिस्टेंट की बात करें यूडीसी की, तो वहाँ पे दो पोस्टें हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट की फिजिक्स डिपार्टमेंट में तीन पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट की यहाँ पर दो पोस्ट है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की दो पोस्ट है, Library Attendant यहाँ फिजिक्स डिपार्टमेंट में एक पोस्ट है और लेबोरेटरी अटेंडेंट कंप्यूटर लेबोरेटरी में एक पोस्ट है। और इसके अलावा बात करें कि Library Attendant की कितनी पोस्ट है, तो Library Attendant की टोटल दो पोस्ट है, एक जनरल कैटेगरी के लिए है और एक पोस्ट जो है वो ओबीसी कैंडिडेट के लिए है और इसमें जो मैक्सिमम एज है वो 27 ईयर है। बाकी रिलैक्सेशन वो जो कैटेगरी वाइज जो सबको होता है वो है। तो आइए देख लेते हैं इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देखिए, मैं यहाँ बेसिकली मैं लाइब्रेरी के बारे में बताऊंगा कि Library Attendant और सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। और जो अदर पोस्ट को फिल करना चाहते हैं उनके लिए ये PDF मैं टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल करवा दूंगा, तो वहाँ से आप आराम से जो लोग एलिजिबल हैं उन्हें वो यहाँ पर डिटेल में पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आइए चलते हैं आगे। यहाँ देख लेते हैं सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट। देखिए, लाइब्रेरी की वैकेंसी है, तो मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, यहाँ पे कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। उसके अलावा bachelor degree in library science होना चाहिए और कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोर्स होना चाहिए, वो चाहे एक साल का हो या फिर सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स हो कंप्यूटर का। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। एक बार फिर से बता दूँ, यहाँ पे ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन बीलिब और कंप्यूटर कंप्यूटर सर्टिफिकेट या एप्लीकेशन। तो ये बात हुई सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की। इसके अलावा आगे बात करें तो लेबोरेटरी अटेंड Library Attendant की बात करें तो यहाँ टेंथ पास होना चाहिए और सीलिब का सर्टिफिकेट होना चाहिए। मिनिमम सीलिब तो होना ही चाहिए, बीलिब है तो ठीक है और सीलिब है तो वो अच्छी बात है। ठीक है, तो यहाँ पे ये तो हो गई एलिजिबिलिटी की बात। अब आगे चलते हैं। देखिए, ये जो वैकेंसी आई थी, I think ये वैकेंसी पहले भी आ चुकी है, तो इन्होंने क्या करा है, पिछली वैकेंसी को पूरी तरह से कैंसिल करके दोबारा से एप्लीकेशन मांगे हैं सबसे। तो जिन लोगों ने पहले शायद ये 2019 या 20 में आई होगी वैकेंसी, तो उन लोगों को भी एक बार फिर से ये अप्लाई करना होगा अगर वो एलिजिबल हैं तो।
ठीक है, बाकी ये नोटिफिकेशन आप आराम से पढ़ सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये देख लीजिए कैटेगरी वाइज फ़ीस कितनी है, तो जनरल कैटेगरी और ओबीसी के लिए दो सौ पचास रुपये है। इसके अलावा एससी एसटी कैंडिडेट के लिए सौ रुपये है और वुमेंस और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है fees once paid shall not be refund under any circumstances. ठीक है, तो फ़ीस यहाँ पे एक बार फिल देने के बाद वो वापस नहीं होगी। इसके बाद आगे चलते चलते हैं। फॉर्म फिल करने के बाद आपको क्या करना है, प्रिंट आउट निकालना है। जो फॉर्म आप फिल करेंगे उसका प्रिंट आउट निकाल के उसे इस एड्रेस पे भेजना है, द प्रिंसिपल Motilal Nehru college, और इस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट के थ्रू ही भेजना है। आपको बाय हैंड तो ये लेंगे नहीं क्योंकि इन्होंने मेंशन कर दिया है ये स्पीड पोस्ट ही एक्सेप्ट करेंगे। और फॉर्म एक्सेप्ट करने की जो लास्ट डेट है वो तीन तारीख तीन जनवरी 2022 है, शाम पाँच बजे तक एक्सेप्ट करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और देखिए फॉर्म फिल करने की जो फॉर्म जो एक्सेप्ट करने की डेट है वो है तीन तारीख तीन जनवरी 2022, जबकि यहाँ पर जो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो एक तारीख है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो पहली तारीख यानी फर्स्ट जनवरी 2022 तक ही आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी इस पोस्ट को फिल करने के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये जो PDF है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आर, आप आराम से देख के इस पोस्ट को भर सकते हैं।